इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई का उपयोग करने से पहले अपने डॉक्टर से जरूर पूछें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवाई का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी।
Eucoffia 100% Arabica roasted coffee beans medium dark roast home espresso में दबाव कक्ष के अंदर केवल एक बॉयलर होता है, जो पानी को भाप में बदल देता है और पैक्ड बीन्स के माध्यम से एस्प्रेसो निकालने के लिए पानी को मजबूर करता है। इसमें नियासिन या विटामिन बी तीन होता है, जो आपके शरीर को कोलेस्ट्रॉल को प्रबंधित करने में मदद करता है और आपकी त्वचा, तंत्रिकाओं और पाचन तंत्र के स्वास्थ्य का समर्थन करता है। ये मानव कोशिका क्षति से बचाने में मदद करता है। चलिए जानते हैं इसके कुछ फायदों के बारे में। एक, कैफीन एडेनोसिन के प्रभाव का प्रतिकार कर सकता है, जो आपको एक कप कॉफ़ी के बाद जागने का एहसास कराता है। दो, ये एंटीऑक्सीडेंट मुक्त कणों के खिलाफ लड़ाई में सहायता कर सकते हैं, जो सेलुलर क्षति का कारण बनते हैं और कैंसर से जुड़े होते हैं। तीन, यह आपके शरीर को कोलेस्ट्रॉल को प्रबंधित करने में मदद करता है और आपकी त्वचा, तंत्रिकाओं और पाचन तंत्र के स्वास्थ्य का समर्थन करता है। चार, नियासिन एक संपूर्ण आहार का एक अनिवार्य हिस्सा है और इसे अक्सर पेलाग्रा जैसी स्थितियों को रोकने में मदद करने के लिए मल्टीविटामिन में शामिल किया जाता है। पाँच, शरीर के वजन को कम करने और स्वस्थ मात्रा में लाल रक्त कोशिका विटामिन ई और ग्लूटाथियोन सांद्रता को बहाल करने में हल्की भुनी हुई कॉफ़ी की तुलना में डार्क रोस्ट कॉफ़ी अधिक प्रभावी है। छह, डार्क रोस्टेड कॉफ़ी एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर होती है, जो कोशिका क्षति से लड़ सकती है और कैंसर और हृदय रोगों जैसी गंभीर स्वास्थ्य स्थितियों के जोखिम को कम कर सकती है। सात, सूजन को कम करने से लेकर कोशिका क्षति को ठीक करने, कोलेस्ट्रॉल को कम करने और आपके रंग को निखारने तक सीजीए सहायता कर सकता है।
वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को जरूर लाइक करें। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें।